दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए टिकनाव रिव्यू को और बिल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए दोस्तो आपके सबस्क्राइब करें और आज के सबस्क्राइब करूंगी कुछ अमेजिंग फीचर्स, टिप्स और ट्रिक्स और पोको X2 रनिंग और M.I.U.I. 11 तो इस वीडियो को आखे तक ज़रू देखते रहें क्योंकि इन फीचर्स को जानने के बाद इस पोन को आप और भी बैते इन तरिके से यूज कर पाऊंगे अदियास गाईज अब आपने तक चाहन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नेची आपको मिल जाएगा रेज सब्सक्राइब बुटन, उसे जरू क्लिक कर लीजिए और तिकी पास सब्सक्राइब आइकन उसे भी क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी सारी लेटिज वीडियोज आ याने कि इस option से आप home screen के layout को लॉग कर सकते हूं और इसके बाद आप किसी को phone देते हूं तो वो कोई application को remove या फिर uninstall नहीं कर पाएगा यहां पर है more की option जिसमें firstly यहां पर है background तो इन background आपको मिलता है तीन options एक है light, dark and system तो यहां से आप सकते हो कि किस तरह की background आपको चाहिए और नीचे है transparency bar next icon pack जहां से आप phone में किसी भी दूसरी icons को add कर सकते हो इसके बाद यहां पर है customized layout तो इस slider की मदद से यहां से ही आप directly customize कर सकते हो layout को next option यहां पर है manage app categories तो यहां पर अगर category wise आपको applications चाहिए तो सिर्फ इस option को आपको toggle on करनी होगी और इसके बाद in app drawer आपको सारी categories मिल जाएगी जहां पर individually हर एक category के अंदर apps divided हो जाएगी अब next app drawer और अगर app drawer में आपको चाहिए app suggestions तो simply यहां से इस option को आपको toggle on करनी होगी और आपको मिल जाएगा app suggestions जो आपको अपको मिल जाएगा app suggestions जो आपको फ्रिक्वेंटी यूज करते हो इसके बाद है अब next home screen और home screen में सारी basic features ही है यहां पर एक option आपको दिख जाएगा show memory status तो इसे अगर आप अनेवल करते हो तो recent window में उपर आपको दिख जाएगा memory status notification badges की भी option है याने कि किस तरह की notification badge आप चाहते हो circle या फिल नंबर वो आप यहां से लेक्ट कर पाओगे अब आगे बढ़ते हैं phone की notification panel पे और यहां पर features basic ही है बहुत ज्यादा changes यहां पर नहीं हुई है features आपको काफी सारी मिल जाएगा वैसे in notification panel जैसे की reading mode अगर आप रात के वक्त phone को बहुत ही ज्यादा use करते हो तो इसे आप enable कर सकते हो जो है phone की night mode और इसे enable करने पे आपकी आँखों पे काफी less strain होगी phone की brightness से next is dark mode अगर आप थोड़ी सी battery saving करना चाहते हो phone में तो आप use कर सकते हो dark mode जिससे एक dark theme enable हो जाएगी phone में next कुछ और भी options है जैसे की focus mode for example अगर आपको कोई आप बहुत ही ज्यादा distract करता है तो इसमें जाके आप उस आपको select कर सकते हो और उसके बाद notification panel से अगर आप enable करते हो focus mode तो इस application को आप खुल नहीं पाऊगे इस mode को आप यहां से directly disable भी कर सकते हो और उसी के साथ है gray scale यह बिल्कुल है like dark mode यानि कि अगर आपको एक gray scale black and white theme चाहिए phone में तो यहां से आप gray scale को enable कर पाऊगे अब आगे पड़ते है कुछ normal call settings पे and in call settings यहां पे थोड़ी बाद options आपको extra मिलता है इस बार अगर इन 3 बार पर आप टैप करते हो तो नीचे है settings की option इस पे जाने के बाद firstly यहां पर आपको मिलता है call recording की option inbuilt तो directly किसी वी incoming call को आप यहां से record कर सकते हो next incoming call settings तो इसमें कु right ringer when lifted और अगर रिंग हो रही है phone को ठाने पर phone silent हो जाएगी next increase notification volume तो ऐसी बहुत सारी options यहां पर आपको मिल जाएगा अब रता है recense window में और सबसे पहले ऊपर आपको मिलता है split screen mode यहां से directly आप जा सकते हो in split screen और नीचे यहां पर है सारी apps जो आपने खो लिया in background इन पर करते हो तो तीन options यहां पर आती है lock, split screen and lock पर टाप करने पर यहां पर अगर आप cross button पर टाप करके हर एक application को रिमूफ कर देते हो background से उसके बाद भी जिस application को आपने lock की है वो background से रिमूफ नहीं होगी जहां से directly आप जा सकते हो in split screen mode अब आगे बढ़ते है settings पे और यहां प connected हो किसी wifi network से और signal strength बहुत ही कमा रही है और आपकी phone में है mobile data भी तो जब भी wifi connection poor होगी या फिर weak होगी phone automatically switch कर लेगी to mobile data उसके बाद यहां पर है lock screen और inside lock screen काफी सरी important options है जैसे कि as usual यहां पर है raise to wake की option अगर phone table पर है और इसे आप अठाते हो तो instantly phone screen wake up हो जाएगा next यहां प play ना होने के बाद भी तो यह option आपके लिए बहुत ही helpful होगी notifications आने पर phone की screen wake up हो जाएगा next यहां पर है glance for MI अगर आपको lock screen stories feature चाहिए POCO X2 में तो इस option को आपको enable करनी होगी यहां पर आप खुद की photos भी डाल सकते हो जीच एक और option है lock screen clock format तो यहां से lock screen की clock format है उसे आप चेंज कर पाओगे लास्ली यहां पर है launch camera और अगर आपकी phone locked है और phone की volume down button पर डबल प्रेस करते हो तो इससे launch होगी camera अब आगे पर दिस्प्ले पे और डिस्प्ले में सबसे पहले यहां पर है color scheme तो फो फोन में जिस तरह की आपको चाहिए आपको चाहिए या फिर फोन में आपको 60 अर्स की चाहिए या फिर 120 हर्स की अगर शिस्टी हर्स को स्लेक्रते हो तो बैटरी सेविंग होगी phone में next है notch and status bar तो phone में जो notch है उसे अगर आप हाइट करना चाहते हो तो यहां पर है और अप्शन और इंडिविजुल आप्लिकेशन में आप नौच को अनेबल कर सकते हो और इसे के साथी phone की status bar के लिए कुछ settings है यासे show icons for incoming notifications, show connection speed, और battery percentage अब आपको चाहिए phone की status bar में तो नीचे है battery indicator की option अब next बढ़ता है notifications पे और यहां पर आपको मिलता है three options Locks to Notifications, Floating Notifications and Notification Badges So, individually, किनके नपसे, किस तरह की Notification Alerts आपको चाहिए, वो यहां से आप सिलेट कर पाऊगे And not only that, पर उसी के साथ ही Notification Shade को भी आप चेंज कर सकते हो अगर आपको MIUI-Style Notification Shade चाहिए, उसकी Option है या फिर Android-Style भी आपको यहां पे उसापको इंस्टॉल करने के बाद, बहुत सारी Options यहां पर आपको मिल जाएगा, तरह आपको इसे Toggle On करनी होगी First, Layout option यहां पर जाके Notification Shade उसको आप फुली कस्टमाइज कर पाऊगे अपको इसे Toggle की लियाउट को आपको इसे Toggle की लियाउट को चेंज कर सकते हो, काफी सारी Extra Options आपको मिल जाएगा हर एक चीज की Individually आप Colors चेंज कर पाऊगे, इन Colors उसे के साथ इस Option में जाके आप Notification Shade को ट्रांसपरेंट भी कर पाऊगे तिर वे नहीं पर Notification Shade को कस्टमाइज करने के लिए, अडिशिनल कुछ options भी आपको मिलता है जैसे कि लियाउट में अगर आप नीचे स्ट्रॉल करते हो, तो Option Brightness Slider in Header तो इसे अगर आप Toggle On करते हो, तो Notification Shade में उपर ही आपको मिल जाएगा अगर आप जाते हो, तो नीचे स्ट्रॉल करने के बाद, आपको एक option मिलेगा Mobile Data Always Active आप बोद Mobile Data & Wi-Fi को एक सथ On रखना चाहते हो, तो यहांसे जाके सिर्फ आपको अनेवल करने होगी Mobile Data Always Active और यह करने से Mobile Data हर वक्त अक्टिव रहेगी फोन में Wi-Fi on होने के बाद भी अब next यहां पे है Password & Security इस फोन में आपको मिलता है Side Mounted Fingerprint Sensor Face Unlocking की Feature भी है और दोनों इक बहुत ही responsive है फोन में Additionally, Poco X2 को आप अनलॉक कर सकते हो Bluetooth Device यूज़ करके उसकी एक option मिलता है यहां पे सिर्फ आपको सिलेट करनी होगी अनलॉक डिवाइस इसके बाद दूटूट डिवाइस आद करनी होगी आपको और फोन की Fingerprint Unlocking में एक Option अडिशनली आपको मिलता है इसमें अगर आप जाते हो तो यहां पर है Recognition Method अगर फोन को प्रेस करके अनलॉक करना चाहते हो उसकी Option आपको यहां पर मिलता है यहां फिर आप सिलेट कर सकते हो Simple Touch जिससे इंस्टेंल अनलॉक हो जाएगी फोन अब आगे परते है कुछ अदिशनल सेटिंग्स पे जहां पर है नॉर्मल बटन शॉटकर्स लाइक लांच कैमरा अगर आप डबल प्रेस करते हो पार बटन पे तो इससे कैमरा लांच होगी यहां पर भी सिमिलर फीचर्स है जो आपको आपको नॉर्मली मिलती है हर एक शामे की फोन में और स्क्रींशाट्स लेने के लिए सिर्फ आपको थ्री फिंगर स्लाइड डाउन करनी होगी और एकदम नीचे आपको मिलता है अगर पार बटन को आप 0.5 सेकेंड प्रेसंट होल करते हो तो इस एनबल हो जाएगी गूगल असिस्टेंट अब इस फोन में 100 उसेज करना बहुत ही दिफिकल्ट है फोन बेसिकली है फोट टू हैंड दी आपको बिलता है उप्शं स वंडे मोट की जिसके बाद अगर आप इस तरह किसे स्वाइब करते हो नाविकेशन बटन पर यहांप इनबल हो जाएगी 100 मोट अब 100 Mode के बाद यहां पर है Accessibility Settings, नीचे स्कॉल करने पर यहां पर है Option Remove Animations तो 120Hz के लिए फोन की UI बहुत ही Fast है, तो सब्सक्राइब और भी Fast करना चाहते हो, तो यहां पर आके आपको एनिबल करनी होगी Remove Animations तो यहां नीचे स्कॉल करने पर यहां पर एक Experimental Option है, Switch to Speaker Automatically जब भी आप फोन को कान से दूर लोगे, इंस्टेंटली फोन में लाउट स्पीकर अन हो जाएगी द्यूरिंग कॉल्स अब इसके साथ इस फोन में भी आपको मिलता है Digital Wellbeing की Option, यानि कि कितनी देर तक आप फोन को यूज कर रहे हो, कितनी बार आपने फोन को अनलॉक की है, हर एक Information आपको यहां पर मिलेगा, और यहां से आप एक Control रख सकते हो अपनी फोन उसेज पर नीचे आपको मिलता है Performance Mode, जहां पर आप खुद कस्टमाइस कर पाओगे कि किस तरह की Performance आपको चाहिए, कुछ सरींस बगेरा यहां पर आपको मिलेगा, जिनने अगर आप खुद कस्टमाइस करोगे, तो बहुत ही Enhanced Gaming Experience आपको मिलेगा in Poco X2, Quick Replies की Option है, क्यानि कि WhatsApp, WeChat, कुछ इस तरह की Messaging Applications मे आपको यह feature मिलेगा, for example, आप किसी application को यूज कर रहे हो, और तभी आप रिसीफ करते हो कोई WhatsApp Message, तो वो आएगा in Form of Quick Replies, जहां से डायेकली आप रेप्लाइ कर पाओगे, अपको कुट किये बिना, आप पाने ही पड़ते है कुछ camera features पे, और camera settings में बहुत ज्यादा चेंज से ही है, semi camera UI है, और यहां पर features भी आपको बिल्कुल similar ही मिलेगा, थोड़ी बल स्पेशल features है, यासे कि पोफो S2 में आपको मिलता है 64 Megapixel की camera, जिससे आप बहुत ही sharp details वाली photos ले सकते हो, उसे साथ ही इस phone में, ultra wide angle mode for wide angle photos, dedicated macro lens ए फोन में, तो इससे आप macro videos and amazing macro photos ले सकते हो, और वीडियो में हाइस resolution है, आप 2 4K, प्रंट कैम्रा वीडियो में आपको मिलता है एक beauty option, और इस phone साब ले सकते हो, super slow motion videos at 960 fps, अब वीडियो में ऊपर आपको कुछ नई उप्शन मिलता है, जिसमें से 1st है, track moving object, अगर किसी object को आप इस तरही की से डप करते हो, इस option करने करने के बाद, तो जिस साब भी आप अबजेक्ट को मूब करोगे, चामरा उसे ट्रैक करती रहेंगी, तो इसी के साथी Poco X2 में आपको मिलता है शूट ब्लोग की option, तो यहां से आप ब्लोगिं कर साथे हो, नीचे कुछ प्रीसेट आपको मिल जाएगा, सब जाने के बाद आपको बढ़े यहां सब्सक्राइब अब पताएं कुछ आपको इसी फीचर के बारे में, जो की मैंने मिस की है इस वीडियो में, तो नीचे कमें सेक्षिन में आप सब्सक्राइएं अगर आपको यह वीडियो पसंदा आए तो इस तो ज़रू लाइक कीज़े और माई चाह को जुरू सब्सक्राइब करें अब से फिर मिल दे अगले वीडियो में तब तक के लिए दू टेक करें